आज मैंने तैयार किया है एकदम पारंपरिक तरीके वाला laal mirch ka bharwa achar. चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये laal mirch ली है और मिर्च को पानी से दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद एक साफ कपड़े से मिर्च को हमें अच्छे से पोंछना है। एक चीज़ का आप ध्यान रखें कि मिर्च में बिल्कुल भी पानी ना हो, यानी कि मॉइस्चर ना हो। अगर थोड़ा बहुत भी पानी रहेगा तो अचार आपका लंबे समय तक नहीं चलेगा, ख़राब हो जाएगा। सारी मिर्च को पोंछने के बाद अब हमें चाकू की मदद से मिर्च को काटना है। सारी मिर्च को हमें इस तरीके से काटना है कि वो अलग भी ना हो और थोड़ी सी बीच में कटी रहे। ये देखिए, तो बस सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके सारी मिर्च को काट के हमें रख लेना है। सारी मिर्च यहाँ पर हमारी कट चुकी है। चलिए अब हम तैयार करते हैं मिर्च के लिए अचार वाला मसाला। एक पैन में डालेंगे हम एक कप राई यानी कि सरसों, साथ ही साथ डालेंगे आधा कप मोटी वाली सौंफ। बाज़ार में मोटी वाली सौंफ आती है तो मोटी वाली सौंफ का इस्तेमाल करें। दो चम्मच जीरा और डालेंगे एक चम्मच मेथी दाना। सारी चीज़ों को हमें चलाते हुए लो फ्लेम पे भूनना है। तो जैसे ही पैन गर्म हो जाए फ्लेम आप लो करें और मसालों को लो फ्लेम पे ही भूनें। अगर आप इनको हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो मसाले जल जाएँगे और अचार कड़वा हो जाएगा। मसाले भुनने की पहचान होती है कि इनमें से ना भीनी भीनी खुशबू आने लगती है। मसाला यहाँ पर भुन गया है, फ्लेम को मैं बंद कर दूँगी और मसालों को कर लूँगी रूम टेम्परेचर पे ठंडा। मसाले ठंडे होने के बाद यहाँ पर मिक्सी का मैंने जार लिया है। मसालों को डालेंगे हम एक ग्राइंडिंग जार में और इनको पीस लेंगे। यहाँ पर ध्यान रखें कि एकदम बारीक ना पीसें, हल्का सा दरदरा रखें। पीसने के बाद इनको निकाल कर मैं एक पैन में डाल दूँगी। साथ ही साथ डालूँगी इसमें दो चम्मच कश्मीरी laal mirch. इससे कलर अच्छा आता है, इसलिए मैं कश्मीरी laal mirch का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ ही साथ एक चम्मच हल्दी, दो से तीन चम्मच के करीब धनिया पाउडर और डाला है मैंने दो बड़े चम्मच भर के अमचूर पाउडर। साथ ही साथ डालेंगे इसमें चार चम्मच नमक। और अब बारी है इसमें थोड़ा सा तेल डालने की, क्योंकि इसको हमें हल्का सा गीला करना है तो पहले मैं ऐसे मिला दूँगी। मिलाने के बाद इसमें डालूँगी लगभग चार से पाँच चम्मच तेल और मसाले को कर लूँगी हल्का सा गीला। अगर मसाला अच्छे से गीला नहीं होगा ना तो ये मिर्च के अंदर प्रॉपर तरीके से नहीं भरेगा, इसलिए इसको आप हल्का सा तेल से गीला करें। ध्यान रखें कि तेल से ही गीला करें, पानी ना डालें, नहीं तो मिर्च खराब हो जाएगी और अचार लंबे समय तक नहीं चलेगा।
ये मसाले को मैंने हल्का सा गीला कर लिया है। अब ली है मैंने यहाँ पर ये कटी हुई मिर्च और जहाँ से हमने काटा था वहाँ को थोड़ा सा इसे खोल देंगे और बीचों बीच अचार का मसाला इसमें भर देंगे। अच्छे से भरे मसाला मसाला भरने में कंजूसी ना करें। ये देखिए, ये मैंने यहाँ पर एक मिर्च भर ली है। तो सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके मैं सारी मिर्च को भर के रख लेती हूँ। सारी मिर्च यहाँ पर भर गई है, देखिए कितनी सुंदर लग रही है। अब मैं यहाँ पर ये ट्रिक का इस्तेमाल कर रही हूँ, चाकू की मदद से इस मिर्च के ऐसे छोटे छोटे से भाग काटूँगी। क्या होता है कि जब भी हम अचार किसी को देते हैं तो पूरी अगर मिर्च होती है तो मिर्च को हमें काट के देना होता है और प्रॉपर तरीके से कटती नहीं है। तो अगर आप पहले से ही काट के रखेंगे तो मिर्च को परोसने में आसानी रहेगी। काटने के बाद यहाँ पर मैंने एक कांच का कंटेनर लिया है। कंटेनर में हमें कटी हुई मिर्च को डाल देना है। ध्यान रखें कि कंटेनर एकदम सूखा हो, बिल्कुल भी पानी ना हो। और थोड़ा थोड़ा सा जो मसाला बच रहा है, मसाले को भी हम ऐसे डालते जाएँगे और पूरे कंटेनर को भर लेंगे। कंटेनर को भरने के बाद इसमें डाला है मैंने लगभग 500 ग्राम तेल। तो मैं यहाँ पर इस सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अचार बनाने के लिए आप सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करें। और मैंने तेल को गर्म नहीं किया है, कच्चा ही डाला है। कच्चा तेल डालने से जो अचार में स्मेल है ना, यानी खुशबू है, वो बहुत बढ़िया आती है। तो अचार में तेल हमें इतना डालना है कि अचार अच्छे से डूबा रहे। तेल डालने के बाद अब हमें यहाँ पर ये जार है, इसको कपड़े से बंद कर देना है और एक हफ़्ते तक अचार को हमें ऐसे ही रूम टेम्परेचर पर छोड़ देना है। एक हफ़्ते में अचार हमारा खाने के लिए तैयार हो जाएगा। एक हफ़्ता हो गया है, मिर्च हमारी अच्छे से गल गई है और आप टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट आ गया है। तो आप भी एक बार इस तरीके से अचार ज़रूर ट्राई करें। आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।